C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा चार की ध्वनि पुस्तक, गणित का जादू। चौथा पाठ, टिक टिक टिक, पृष्ठ पैंतीस। पंपोश और शाजिया बातें कर रहे थे कि उनमें से किसका घर Zyada दूर है। पंपोश बोला, मुझे स्कूल पहुँचने के लिए पाँच Minute पैदल चलना पड़ता है। शाजिया ने कहा, मुझे स्कूल पहुँचने के लिए सिर्फ़ दो Minute पैदल चलना पड़ता है। पंपोश बोला, ऐसा हो ही नहीं सकता, तुम्हारा घर स्कूल से Zyada दूर है। शाजिया ने कहा, पर मैंने अपनी घड़ी से समय जांचा है। शाजिया बोली, मैं स्कूल जाने के लिए सात बजे निकलती हूँ। शाजिया ने कहा, जब मैं स्कूल पहुँचती हूँ तब Minute की सुई दो पर होती है। शाजिया ने आगे कहा, तो इसका मतलब हुआ सात बजकर दो Minute या सात दो। इस पृष्ठ पर पंपोश और शाजिया को आपस में बातें करते दिखाया गया है। साथ ही एक दुकान पर दुकानदार उन बच्चों को देख रहा है और साथ ही कुछ घड़ियाँ भी दिखाई गई हैं। पृष्ठ छत्तीस। पंपोश ने कहा, तुम गलत हो, तुम तो सात बजकर दस Minute पर स्कूल पहुँचती हो। शाजिया ने कहा, कैसे? पंपोश बोला, क्या तुम संख्याओं के बीच में ये पतली रेखाएँ देख रही हो? शाजिया बोली, हाँ, तो क्या? पंपोश बोला, बारह से दो तक यहाँ दस रेखाएँ हैं, इसलिए ये सात बजकर दस Minute होता है। पंपोश आगे बोला, मैं स्कूल जाने के लिए सात बजे घर से निकलता हूँ। मैं सात बजकर पाँच Minute पर स्कूल पहुँचता हूँ। देखो, Minute की सुई पांचवी रेखा पर है। इस पृष्ठ पर शाजिया और पंपोश को आपस में बातें करते दिखाया गया है और साथ ही घड़ियाँ भी दर्शाई गई हैं। अभ्यास। यहाँ दिया गया है कि तीन दोस्त किस तरह घड़ी में समय देखते हैं। बताओ कौन ठीक है। इस पृष्ठ के अंतिम हिस्से में एक तालिका दी गई है जिसमें चार भाग हैं। सबसे पहले भाग में एक के नीचे एक तीन घड़ियों को दर्शाया गया है। दूसरे भाग में लिखा है चीकू, तीसरे में बिट्टू और चौथे में पिंकी लिखा है। आइए अब हम तालिका को पढ़ें। घड़ी नंबर एक, छोटी सुई तीन पर, बड़ी सुई बारह पर। चीकू ने लिखा बारह बजकर तीन Minute, बिट्टू ने लिखा बारह बजकर पंद्रह Minute और पिंकी ने लिखा तीन बजे। घड़ी नंबर दो।
इस घड़ी में छोटी सुई पाँच पर और बड़ी सुई को सात पर दिखाया गया है। इस घड़ी को देखकर चीकू ने लिखा, सात बजकर पच्चीस Minute. बिट्टू ने लिखा, पाँच बजकर सात Minute और पिंकी ने लिखा, पाँच बजकर पैंतीस Minute. घड़ी नंबर तीन। इस घड़ी में छोटी सुई को सात पर और बड़ी सुई को तीन पर दिखाया गया है। इस घड़ी को देखकर चीकू ने लिखा, तीन बजकर पैंतीस Minute. बिट्टू ने लिखा, सात बजकर तीन Minute और पिंकी ने लिखा, सात बजकर पंद्रह Minute. अब आपको तालिका में देखकर यह बताना है कि चीकू, बिट्टू और पिंकी के समय में से कौन सा समय बिल्कुल ठीक है। पृष्ठ सैंतीस। दो, नीचे लिखे समय को घड़ी में दिखाओ। इस पृष्ठ में सबसे ऊपर छह प्रकार की घड़ियाँ दिखाई गई हैं, जिनमें घड़ियों की सुइयाँ नहीं हैं और उन घड़ियों के नीचे उनका समय लिखा है। आपको ये समय देखकर घड़ी में सुइयों के माध्यम से समय को दर्शाना है। पहली घड़ी, समय तीन बजकर दस Minute. दूसरी घड़ी, समय छह बजकर चालीस Minute. तीसरी घड़ी, समय चार बजकर पैंतालीस Minute. चौथी घड़ी, समय दो बजकर बीस Minute. पांचवीं घड़ी, समय तीन बजकर पंद्रह Minute. और छठी घड़ी, समय सात बजकर पैंतीस Minute. अब आप नीचे लिखे इस समय को घड़ी में सुइयों के माध्यम से दर्शाएँ। क्या तुम्हें आसमान को देखना अच्छा लगता है? यदि हाँ, तो तुम्हें इसमें बहुत मजा आएगा। क, तुम्हारे यहाँ सूरज किस समय निकलता है? रिक्त स्थान। ख, सूर्यास्त किस समय होता है? रिक्त स्थान। क्या हर दिन सूर्योदय और सूर्यास्त का समय एक जैसा रहता है? अखबार को देखो और उसमें देखो कि अलग-अलग महीनों में सूर्योदय कब होता है और सूर्यास्त कब होता है। इस पृष्ठ के सबसे अंतिम हिस्से में दो घड़ियों को दिखाया गया है, जिनमें घड़ी की सुइयाँ नहीं हैं, और एक अन्य दृश्य में एक चाँद को पाँच तारों के साथ दिखाया गया है। पृष्ठ अड़तीस। फोटो को देखो और अंदाजा लगाओ कि इस जगह पर क्या समय हुआ होगा। यहाँ पर एफिल टावर का एक चित्र है। ये फ्रांस के पेरिस शहर की किसी जगह की फोटो है। इस जगह गर्मियों में सूरज रात के नौ बजे के बाद अस्त होता है। ऊपर बनी फोटो रात के वक्त खींची गई है, लेकिन सर्दियों में यहाँ शाम चार बजे ही अंधेरा हो जाता है। तीन, पता करो पहली घड़ी में दिखाए गए समय से दूसरी घड़ी में दिखाए गए समय तक पहुँचने में Minute की सुई को सरकने में कितना वक्त लगेगा? इस पृष्ठ के अंतिम भाग में आठ घड़ियाँ दिखाई गई हैं, जिनमें एक के सामने एक घड़ी दर्शाई गई है। सभी घड़ियों में समय को दर्शाया गया है। अब हम इन घड़ी की सुइयों को देखते हैं और आपको यह बताना है कि एक घड़ी में दिखाए गए समय से दूसरी तक पहुँचने में Minute की सुई को सरकने में कितना समय लगेगा। पहली दो घड़ियाँ, बाईं तरफ़ की घड़ी, छोटी सुई तीन और चार के बीच और बड़ी सुई सात पर से दूसरी घड़ी, छोटी सुई चार पर और बड़ी सुई दस पर। दूसरा चित्र। अगले चित्र में बाईं तरफ़ की घड़ी, छोटी सुई छह पर और बड़ी सुई एक पर से दूसरी घड़ी, छोटी सुई छह पर और बड़ी सुई तीन पर। तीसरा चित्र। बाईं घड़ी, छोटी सुई चार पर और बड़ी सुई आठ पर से दूसरी घड़ी, छोटी सुई चार पर और बड़ी सुई बारह पर। चौथा चित्र। बाईं घड़ी, छोटी सुई सात पर और बड़ी सुई दो पर से दूसरी घड़ी, छोटी सुई आठ पर और बड़ी सुई नौ पर। पृष्ठ उनतालीस। Ghante और Minute की सुई कहाँ होगी बनाओ। दिए गए चित्रों में चार घड़ियाँ दिखाई गई हैं। इनका समय बताया गया है, किंतु घड़ी में सुइयाँ नहीं बनी हैं। इसमें आपको समय को देखकर घड़ी की सुइयाँ बनानी है। पहली घड़ी, क, छह बजकर बीस Minute पर Ghante और Minute की सुई कहाँ होगी? ख, दूसरी घड़ी, आठ बजकर तीस Minute पर Ghante और Minute की सुई कहाँ होगी? ग, तीसरी घड़ी, सात बजकर दस Minute पर Ghante और Minute की सुई कहाँ होगी? और चौथी घड़ी, घ, पाँच बजकर पंद्रह Minute पर Ghante और Minute की सुई कहाँ होगी? तुम्हारे स्कूल की प्रार्थना सभा में कितना समय लगता है? रिक्त स्थान। आधी छुट्टी कितनी लंबी होती है? रिक्त स्थान। खेल का पीरियड कितना लंबा होता है? रिक्त स्थान। क्या ये बाकी पीरियडों जितना लंबा होता है? रिक्त स्थान। इस पृष्ठ के बीच वाले हिस्से में कुछ बच्चे फुटबॉल से खेलते हुए और कुछ खाना खाते हुए दर्शाए गए हैं।
इस पृष्ठ के अंतिम भाग में कक्षा में बच्चों को पढ़ते हुए दिखाया गया है। एक लड़की कहती है, खेल का पीरियड और आधी छुट्टी का समय बहुत छोटा लगता है, ठीक है ना? पृष्ठ चालीस। नीचे लिखे कार्यों को पूरा होने में कितना समय लगेगा? पहले अंदाजा लगाओ, अपने अंदाजे को फिर घर पर जांचो। यहां पर तीन चित्र दिए गए हैं। पहला चित्र, एक लीटर दूध उबालने में रिक्त स्थान। यहां पर दूध उबालने का चित्र है। दूसरा चित्र, एक बाल्टी पानी भरने में रिक्त स्थान। यहां नल से बाल्टी में पानी भर रहा है। और तीसरा चित्र, अपना कमरा साफ करने में रिक्त स्थान। यहां पर कमरे को साफ करते दिखाया गया है। करके देखो, तुम एक Minute में कितनी बार ये कर सकते हो। क, चुटकी बजाना, रिक्त स्थान। ख, रस्सी कूदना, रिक्त स्थान। ग, ऊपर नीचे कूदना, रिक्त स्थान। घ, रिक्त स्थान और रिक्त स्थान। यहां पर एक लड़की को रस्सी से कूदते हुए दिखाया गया है। कुछ और ऐसे मजेदार खेल सोचो और खाली जगह में भरो। तुम्हारे लिए एक चुनौती है। तुम कितनी देर तक ये कर सकते हो? क, बिना रुके बोलना, रिक्त स्थान। ख, एक टांग पर खड़े होना, रिक्त स्थान। ग, आ, बिना रुके गाना। यहां पर दो बच्चों का चित्र है। एक को गाना गाते हुए और दूसरे को एक टांग पर खड़े होते हुए दिखाया गया है। तुम्हें इनमें कितना समय लगेगा? क, पचास Meter की दौड़ में, रिक्त स्थान। ख, मैदान से पचास कंकड़ चुनने में, रिक्त स्थान। ग, एक से सौ तक गिनने में, रिक्त स्थान। कछुआ बोला, कौन जीता? पृष्ठ इकतालीस। एक बार फिर घड़ी को देखो और पता करो। क, Minute की सुई दो से चली, उसे दोबारा दो तक आने में कितने Minute लगेंगे? रिक्त स्थान। ख, क्या Ghante की सुई भी घूमती है? उसे एक Sankhya से दूसरी Sankhya पर पहुंचने में कितना समय लगेगा?
और ग, अपने आसपास देखो और उन कार्यों की सूची बनाओ जिन्हें पूरा होने में लगभग एक घंटा लगता हो। एक, रिक्त स्थान, दो, रिक्त स्थान, तीन, रिक्त स्थान, चार, रिक्त स्थान और पाँच, रिक्त स्थान। ऐसे पाँच कार्यों की सूची बनाओ जिन्हें पूरा होने में लगभग एक घंटा लगता हो। यहाँ पर सूची बनाने के लिए जगह दी गई है। यहाँ पर एक व्यक्ति रसोई में खाना बनाते हुए दिखाया गया है। घर में रात का खाना बनने में कितना समय लगता है? एक Ghante से Zyada या एक Ghante से कम? रिक्त स्थान। अपने पिताजी से पूछो कि क्या वो भी खाना उतनी ही जल्दी बना सकते हैं जितनी जल्दी तुम्हारी माँ बनाती हैं? हाँ या ना? कौन से खेल एक Ghante से कम समय में पूरे हो जाते हैं? रिक्त स्थान। एक फुटबॉल मैच कितने समय का होता है? रिक्त स्थान। शिक्षकों के लिए निर्देश। बच्चे ऐसी सभी चीज़ों को जिन्हें वो एक Minute में कर सकते हैं देखने के लिए उन्हें स्वयं करके आनंद लेंगे। घर पर काम होते हुए देखना, उन्हें समय का अनुभव और दूसरों के प्रयास को आदर करने में भी सहायता करेगा। इसी पृष्ठ पर अंतिम भाग में दो बच्चों को पेड़ के पास खड़े हुए दिखाया गया है। पृष्ठ बयालीस। रानी की डायरी। यहाँ पर कुछ बच्चों का चित्र है। रानी ने कहा, आओ, मेरी छोटी बहन को देखने चले। रानी ने अपनी माँ से कहा, माँ, मैं मुनिया के लिए मिठाई लाई हूँ। माँ बोली, पर वो नहीं खा सकती, वो अभी बहुत छोटी है। रानी बोली, और वो बोलती भी नहीं है। माँ ने कहा, जैसे जैसे वो बड़ी होगी धीरे धीरे ये सब करने लगेगी। इस पृष्ठ में रानी, उसकी माँ, उसकी छोटी बहन और अन्य बच्चों का चित्र है। पृष्ठ तिरतालीस। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। रानी बोली, मैं अपनी डायरी में लिखूँगी कि कब उसने बोलना, खाना, वो चलना शुरू किया। यहाँ रानी की डायरी के पन्ने हैं, जिन पर लिखा है, पहला पन्ना, पाँच मार्च 2005 मुनिया आज पैदा हुई।
दूसरा पन्ना 15 सितंबर 2005 मुनिया का पहला दांत निकला। तीसरा पन्ना 10 नवंबर 2005 मुनिया ने बैठना सीखा। चौथा पन्ना 20 नवंबर 2005 मुनिया ने घुटनों के बल चलना शुरू किया। पांचवां पन्ना 5 जनवरी 2006 मुनिया पैरों पर खड़ी हुई। छठा पन्ना 5 सितंबर 2006 मुनिया ने एक केला खाया। और सातवां पन्ना 2 फरवरी 2006 मुनिया ने चलना शुरू किया। मुनिया की समय रेखा में इन्हें सही क्रम में लिखो। यहाँ पर एक रेखा दी गई है, जिसके ऊपर बाईं तरफ़ सबसे पहले लिखा है पाँच तीन पाँच। इसके नीचे लिखा है पैदा हुई। अब आप मुनिया की इस समय रेखा में इन्हें सही क्रम में लिखो। मुनिया का पहला दांत सितंबर में निकला, तब वो कितने महीने की थी? मुनिया कितनी बड़ी थी जब क वो बैठी रिक्त स्थान, ख उसका पहला दांत निकला रिक्त स्थान। उसने पहले क्या किया? क चलना या केला खाना, ख घुटनों के बल चलना या खड़े होना। पृष्ठ चवालीस। रानी के यहाँ एक लाडला पिल्ला था। दो सप्ताह के बाद उसने आँखें खोली। रानी ने पिल्ले को इस प्रकार बढ़ते हुए देखा। यहाँ पर एक पिल्ले का चित्र है और उसके नीचे लिखा है, तीन सप्ताह में उसके खाने के दांत निकले और उसने खाना शुरू किया। चित्र दो। चार सप्ताह बाद उसने आसपास चलना शुरू किया, पर डगमगाते हुए। यहाँ पर पिल्ले का चित्र है, जिसे बॉल के साथ दिखाया गया है। तीसरा चित्र, सात महीने में उसके सारे दांत आ चुके थे। यहाँ पर पिल्ले का चित्र है और साथ ही उसके दांत भी दिखाए गए हैं। चौथा चित्र, एक साल बाद वो एक पूरी कुतिया थी और उसके अपने पिल्ले थे। यहाँ पर एक कुतिया का चित्र है और साथ ही उसके तीन पिल्लों का भी चित्र है। अब अपनी कॉपी में कुतिया के जीवन की समय रेखा बनाओ। मुनिया और रानी के पिल्ले के बारे में नीचे लिखी गई बातों की तुलना करो।
पृष्ठ के अंतिम हिस्से में एक तालिका दी गई है, जिसके तीन भाग हैं। आइए अब तालिका पढ़ते हैं। पहला, चलना शुरू किया। मुनिया, आयु, रिक्त स्थान। चलना शुरू किया। पिल्ला, आयु, रिक्त स्थान। दो, पहली बार खाना खाया। मुनिया, आयु, रिक्त स्थान। पहली बार खाना खाया। पिल्ला, आयु, रिक्त स्थान। और तीन, शुरुआती दांत निकले। मुनिया, आयु, रिक्त स्थान। और पिल्ला, आयु, रिक्त स्थान। पृष्ठ पैंतालीस। पता करो, क्या सभी जंतु एक बराबर तेज़ी से बड़े होते हैं? उनके बढ़ते जाने के बारे में बातचीत करो। यहाँ पर एक पक्षी के तीन चित्र बने हैं। उनके बढ़ते जाने के बारे में बातचीत करो। मुर्गी, गाय, चिड़िया। एक नन्हे जंतु और बढ़े हुए जंतु का चित्र बनाओ। यहाँ पर चित्र खिंचवाने के लिए तैयार दादाजी के चित्र हैं। तुम्हें कौन सबसे Zyada बूढ़ा दिखता है? इस पृष्ठ के बीच वाले भाग में तीन चित्र बने हैं। चित्र एक, सबसे बाईं तरफ़ एक हाथी का चित्र, अप्पू हाथी के दादाजी, पचानवे वर्षीय। चित्र नंबर दो, बीच में चूहे का चित्र, चूचू चूहे के दादाजी, दो वर्षीय। और चित्र तीन, और सबसे दाहिनी तरफ़ रानी के दादाजी का चित्र है। रानी के दादाजी, सत्तर वर्षीय। अब इन रिक्त स्थानों को भरो। अप्पू के दादाजी रानी के दादाजी से कितने बड़े हैं? रिक्त स्थान। क्या चूचू के दादाजी कभी अप्पू के दादाजी जितने बड़े होंगे? रिक्त स्थान। चूचू चूहे के दादाजी रानी के दादाजी से कितने छोटे हैं? रिक्त स्थान। शिक्षकों के लिए निर्देश। यहाँ बच्चों और शिक्षकों के लिए अलग-अलग जंतुओं की जीवन अवधि और बढ़ने के तरीके मालूम करने का एक अच्छा मौका है। इसका अभिप्राय इस प्रकार की जानकारी को बिना याद किए हुए तुलना और विचार विमर्श करने के लिए उपयोग करना है। पृष्ठ छियालीस। छुट्टियों में मौज मस्ती। आतिफ की छुट्टियाँ शुरू हो गई हैं। वो बहुत खुश है। उसने छुट्टियों के लिए कुछ मज़ेदार योजनाएँ बनाई हैं, जिन्हें वो अपनी चचेरी बहन शबाना को बताना चाहता है। इसलिए उसने शबाना को एक पत्र लिखा। यहाँ पर एक पत्र दिया गया है, जो इस प्रकार है।
दाहिनी तरफ़ सबसे ऊपर लिखा है, अजमेर, एक पाँच छह। प्यारी शबाना आपा, आदाब, आप कैसी हैं? मैं यहाँ ठीक हूँ। आपा, आज से मेरी छुट्टियाँ शुरू हो गई हैं। स्कूल अब तीस छह छह को खुलेंगे। मैं पाँच पाँच छह को नानी के घर जा रहा हूँ। मैं बीस पाँच छह को वापस आऊँगा। आपके स्कूल कब बंद होंगे? आप यहाँ क्यों नहीं आ जाती? हम मिलकर खूब मौज करेंगे। खुदा हाफिज। आतिफ। शबाना को जो नागपुर में रहती है, ये पत्र छह पाँच छह को मिला। उसने आतिफ को जवाब भेजा। इस पृष्ठ पर अगले हिस्से में शबाना का भेजा हुआ पत्र है, जो इस प्रकार है। इस पत्र में दाहिनी तरफ़ सबसे ऊपर लिखा है, नागपुर, सात मई 2006। शबाना लिखती है, प्यारे आतिफ, सलाम, मैं यहाँ ठीक हूँ। मुझे कल तुम्हारा पत्र मिला। छुट्टियाँ मुबारक। मेरा स्कूल एक जून 2006 को बंद होगा और 10 अगस्त को खुलेगा। मैं स्कूल ट्रिप पर गोवा जा रही हूँ और सात छह दो हज़ार छह को वापस आऊँगी। उसके बाद मैं अजमेर आने की कोशिश करूँगी। अलविदा, शबाना। आतिफ ने अपना पत्र एक पाँच दो हज़ार छह को लिखा। क्या तुम पत्र की तारीख पढ़ना जानते हो? एक पाँच दो हज़ार छह का मतलब हुआ एक मई 2006। इसी पृष्ठ पर ऊपर की तरफ़ आतिफ का चित्र और नीचे की तरफ़ शबाना का चित्र है, जो पत्र लिखते हुए दिखाए गए हैं। पृष्ठ सैंतालीस। अब नीचे लिखी तिथियाँ बताओ। पाँच पाँच दो हज़ार छह यानी पाँच मई 2006। अब तुम स्वयं नीचे लिखी तिथियाँ लिखो। बीस पाँच दो हज़ार छह रिक्त स्थान। सात छह दो हज़ार छह रिक्त स्थान और एक एक दो हज़ार सात रिक्त स्थान। नीचे लिखी तिथियों को अंकों में लिखो। एक जून 2006 रिक्त स्थान, 30 मई 2006 रिक्त स्थान और 10 अगस्त 2007 रिक्त स्थान।
पत्र को अजमेर से नागपुर पहुँचने में कितना समय लगा? रिक्त स्थान। आतिफ अपनी नानी के घर कितने दिन रहेगा? रिक्त स्थान। नीचे लिखी तालिका पूरी करो। यहाँ पर एक तालिका दी गई है, जिसके तीन हिस्से हैं। पहले में लिखा है, शबाना की छुट्टियाँ, और नीचे लिखा है, आतिफ की छुट्टियाँ। अब तुम इस तालिका को पूरा करो। शबाना की छुट्टियाँ, रिक्त स्थान तारीख से रिक्त स्थान तारीख तक, दिनों की संख्या, रिक्त स्थान, और आतिफ की छुट्टियाँ, रिक्त स्थान तारीख से रिक्त स्थान तारीख तक, दिनों की संख्या, रिक्त स्थान। किसकी छुट्टियाँ Zyada हैं, शबाना की या आतिफ की? रिक्त स्थान। तुम्हारे स्कूल में और कौन सी लंबी छुट्टियाँ होती हैं? उन सब की तिथियों के बारे में लिखो। इस पृष्ठ पर सबसे अंतिम भाग में एक और तालिका दी गई है, जिसके तीन हिस्से हैं। अब तुम इस तालिका को स्वयं भरो। एक, गर्मी की छुट्टियाँ, रिक्त स्थान तारीख से रिक्त स्थान तक, दिनों की संख्या, रिक्त स्थान। दो, शरदकालीन छुट्टियाँ, रिक्त स्थान तारीख से रिक्त स्थान तारीख तक, दिनों की संख्या। तीन, सर्दी की छुट्टियाँ, रिक्त स्थान तारीख से रिक्त स्थान तारीख तक, दिनों की संख्या, रिक्त स्थान। और चार, वार्षिक परीक्षा के बाद की छुट्टियाँ, रिक्त स्थान तारीख से रिक्त स्थान तारीख तक, दिनों की संख्या, रिक्त स्थान। इस पृष्ठ पर दो बच्चों के चित्र भी दिए गए हैं। पृष्ठ 48। 15 मई 2006 को चंद्रन मक्खन खरीदने एक दुकान में गया। उसने मक्खन के पैकेट को अच्छी तरह जांचा परखा और देखा कि मक्खन खाने लायक है या नहीं। उस पैकेट पर लिखा था, पैकिंग की तिथि से 180 दिनों के भीतर खा लिया जाए। फिर उसने पैकिंग की तिथि देखी, वो थी 15 जनवरी 2006। तुम उसकी ये पता लगाने में मदद करो कि उसे मक्खन खरीदना चाहिए या नहीं। मक्खन को किस महीने में पैक किया गया था? रिक्त स्थान। 15 एक 2006 के 180 दिन बाद को कौन सी तिथि होगी? रिक्त स्थान। क्या चंद्रन 15 मई 2006 को मक्खन खा सकता है? रिक्त स्थान।
जब तुम कुछ चीज़ खरीदते हो तो पैकिंग की तिथि देखते हो? क्या तुमने दवाइयों पर अवधि समाप्त होने की तिथि लिखी देखी है? समाप्ति की तिथि यह बताती है कि किस तिथि के बाद दवाई लेना हानिकारक हो सकता है। पता करो और कौन-कौन सी चीज़ें काल अवधि समाप्ति तिथियों के साथ आती हैं। खांसी के सिरप की बोतल पर लिखा था, उत्पादन तिथि सात तीन। इससे पता चलता है कि दवाई जुलाई 2003 में बनाई गई। समाप्ति तिथि सात पाँच। इससे पता चलता है कि दवाई कौन से महीने और साल तक पीना सुरक्षित है। किस महीने और साल को सात पाँच लिखा जाता है? क्या खांसी के सिरप को सितंबर 2005 में लेना सुरक्षित होगा? रिक्त स्थान। शिक्षकों के लिए निर्देश। बच्चों से ये उम्मीद नहीं करनी चाहिए कि वो इस स्तर पर उत्पादन तिथि तथा समाप्ति तिथि जैसे शब्दों को जानें, बल्कि उनमें इनके प्रति जिज्ञासा उत्पन्न करनी चाहिए कि जो दवा वो प्रयोग कर रहा है, उसे लेना कब तक सुरक्षित है। शिक्षकों को हमेशा छात्रों को उत्साहित करना चाहिए कि वो अलग-अलग वस्तुओं में अंकित इन तिथियों को पढ़ें। पृष्ठ उनचास। तुतुन की रेल छूट गई। तुतुन का स्कूल गर्मियों की छुट्टियों के लिए बंद हो गया। वो अपनी नानी के घर गया। वहाँ वो अपने चचेरे भाई बहनों से मिला। उसे बहुत मज़ा आ रहा था और वो वापस घर नहीं जाना चाह रहा था। यहाँ पर तुतुन और उसकी माँ का चित्र है। माँ ने कहा, तुतुन अपना सामान बांधो, गाड़ी शाम को पांच बजकर तीस Minute पर जाएगी। तुतुन बोला, ओ नहीं, हम कितनी जल्दी वापस जा रहे हैं, काश हमारी रेल छूट जाए। तुतुन अपने माता-पिता के साथ पांच बजकर पंद्रह Minute पर स्टेशन पहुँचा। पर सोचो क्या हुआ होगा? उनकी रेलगाड़ी सचमुच छूट गई। तुतुन ने कहा, हुर्रे, मज़ा आ गया, इसका मतलब मैं वापस नहीं जा रहा हूँ। इस पृष्ठ पर अंतिम हिस्से में एक रेल की पटरी का दृश्य है और साथ ही प्लेटफॉर्म पर कुछ लोगों को दिखाया गया है, जिसमें तुतुन और उसके मम्मी पापा भी हैं। क्या तुम सोच सकते हो कि उनकी गाड़ी क्यों छूटी?
पृष्ठ पचास। असल में गाड़ी सुबह पाँच तीस पर चल दी थी। तुतुन के माता पिता परेशान थे। उन्होंने स्टेशन मास्टर से कहा, तुतुन के पिताजी, हमारे टिकट पर तो पाँच तीस लिखा है। स्टेशन मास्टर, लेकिन सर, इसका मतलब है सुबह पाँच तीस पर। रेलवे में शाम के पाँच तीस को सत्रह तीस लिखा जाता है। तुतुन के पिताजी, ओह हाँ, ये तो मैं भूल ही गया था। तुतुन ने प्रश्न किया, क्यों? तुतुन की माँ ने कहा, क्योंकि वहाँ 24 घंटे की घड़ी प्रयोग में लाई जाती है। यहाँ पर तुतुन के मम्मी पापा और तुतुन का चित्र है, साथ ही स्टेशन मास्टर का चित्र भी है। इस पृष्ठ के बीच वाले भाग में दाहिनी ओर एक उल्लू का चित्र है, जो कह रहा है, इस चार्ट को देखो, ये तुम्हारी घड़ी और 24 घंटे वाली घड़ी में अंतर बताता है। इसे पूरा करने की कोशिश करो। इस पृष्ठ के अंतिम हिस्से में एक तालिका बनी है, जिसके दो भाग दर्शाए गए हैं। पहले भाग में लिखा है, तुम्हारी घड़ी के अनुसार समय 12 घंटे की घड़ी, और दूसरे में लिखा है 24 घंटे की घड़ी के अनुसार समय। अब इस तालिका को पूरा करो। इस तालिका में पहले हम आपको बताते हैं, उसके बाद तुम स्वयं रिक्त स्थानों को भरो। तुम्हारी घड़ी के अनुसार समय दोपहर एक बजे 24 घंटे की घड़ी के अनुसार समय तेरह घंटे। तुम्हारी घड़ी के अनुसार समय दोपहर दो बजे 24 घंटे की घड़ी के अनुसार समय चौदह घंटे। तुम्हारी घड़ी के अनुसार समय दोपहर तीन बजे 24 घंटे की घड़ी के अनुसार समय रिक्त स्थान। तुम्हारी घड़ी के अनुसार समय दोपहर तीन बजकर तीस Minute. चौबीस घंटे की घड़ी के अनुसार समय साढ़े पंद्रह घंटे। तुम्हारी घड़ी के अनुसार समय शाम के छह बजे। चौबीस घंटे की घड़ी के अनुसार समय रिक्त स्थान। तुम्हारी घड़ी के अनुसार समय शाम के नौ बजे। चौबीस घंटे की घड़ी के अनुसार समय रिक्त स्थान। तुम्हारी घड़ी के अनुसार समय मध्यरात्रि बारह बजे। चौबीस घंटे की घड़ी के अनुसार समय रिक्त स्थान। पृष्ठ इक्यावन। उल्लू बोला, क्या अब तुम बता सकते हो कि इसे 24 घंटे वाली घड़ी क्यों कहा जाता है?
यहाँ पर सबसे ऊपर एक उल्लू का चित्र है, जो पेड़ की डाल पर बैठा दिखाया गया है। मान लो कि गाड़ी रात आठ बजकर तीस Minute पर छूटती है तो रेलवे टिकट पर क्या समय लिखा होगा? रिक्त स्थान। यहाँ पर एक महिला और एक लड़की का चित्र है। महिला ने कहा, बारह Ghante वाली घड़ी में एक ही समय दो बार आता है, जैसे पांच बजकर तीस Minute सुबह के पांच तीस ए एम और पांच बजकर तीस Minute शाम के पांच तीस पी एम। लड़की बोली, दोपहर बारह बजकर तीस Minute पर कितना समय होगा? औरत ने कहा, ये बारह तीस पीएम है, ये साढ़े बारह पीएम है। दोपहर बारह बजे से मध्यरात्रि तक हम पीएम कहते हैं। तुमने सूरज के उगने और डूबने का समय ज़रूर देखा होगा। उसी समय को एएम और पीएम का प्रयोग करते हुए लिखो। सूर्योदय, रिक्त स्थान, सूर्यास्त, रिक्त स्थान। यहाँ पर बादलों के बीच सूर्य का चित्र है। 24 Ghante वाली घड़ी को तुमने कहां-कहां प्रयोग में आते देखा है? एक रिक्त स्थान, दो रिक्त स्थान, तीन रिक्त स्थान। इस पृष्ठ पर एक लड़की का चित्र भी बना है जो एक गेंद से खेल रही है। इसी के साथ चौथा पाठ टिक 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 अब यहीं समाप्त होता है। स्वर प्रवीण शर्मा, तकनीकी समन्वयक बटिलेंग लिंगदोह, ध्वनियांकन विकास सांगवान, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन और निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.